गाइज अगर आपने भी एक्सिस बैंक का creditcard अप्लाई किया है, आपको रिसीव हो गया है, जैसा कि देख पा रहे हैं मेरे पास my zone creditcard है, रिसीव हो चुका है। तो आज इस वीडियो में देखने वाले हैं कि इसका एक्टिवेशन कैसे करना है। यहाँ पे एक्सिस बैंक का my zone credit card activate करके दिखाने वाले हैं, मगर कोई भी कार्ड हो प्रोसेस सेम होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो मैं तरीका बताने वाला हूँ उसको ध्यान से देखिए, बिना activation code. जैसे देखिए अभी अगर आप creditcard अप्लाई करते हैं, उसको जब आप एक्टिवेट करने जाएंगे तो वहां पे बताया जाएगा कि activation code डालें, मगर यहाँ पर विदाउट activation code आप जो है एक्टिवेट कर सकते हैं। कब? जब आपका ये कार्ड डिलीवर हो जाएगा तब। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। हम एक्टिवेट करके दिखाते हैं यहाँ पे कि कार्ड का नया तरीका क्या है एक्टिवेट करने का। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरूर करिएगा। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो सबसे पहले गाइज यहाँ पर एक्सिस मोबाइल एप्लीकेशन के अंदर लॉगिन हो जाते हैं, उसके बाद creditcard वाले सेक्शन में चले जाते हैं। अगर आपका creditcard आपको मिल जाएगा तो देखिए डिलीवरी वेरीफाइड लिखा जाएगा यहाँ पे। उसके बाद बोल रहा है tap on the envelope to begin. यहाँ पे एक छोटा सा इन्वेलप बना हुआ रहेगा, उस पर स्टार्ट करने के लिए उस पर क्लिक करना होगा। तो चलिए करते हैं क्लिक। क्लिक करने के बाद एक एनिमेटेड वीडियो यहाँ पर जारी किया जाएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद नीचे जो है आपको यहाँ पे बोला जा रहा है लेट सेटअप, तो नेक्स्ट का ऑप्शन नीचे मिल जाता है, नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर सबसे पहले आता है कि आप जो है लिमिट सेट करने के लिए domestic, international, POS, ATM withdraw, online shopping, ये सारे चीज़ की लिमिट को यहाँ पर सेट करना होता है। तो जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पे सेट यूजेज लिमिट्स का ऑप्शन आ चुका है यहाँ पे। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले ऑनलाइन शॉपिंग का जो ऑप्शन दिख रहा है ना डोमेस्टिक यूज में, सबसे पहले इसको इनेबल करना है। अगर आप इनेबल करेंगे तभी ऑनलाइन कहीं पर पेमेंट कर पाएंगे, अदरवाइज़ ये पेमेंट नहीं होगा। उसके बाद आपके creditcard का जो लिमिट रहेगा वो शो कर दिया जाएगा। उसके बाद इसका जो है लिमिट जो है आप ज़्यादा कम कर सकते हैं कि एक दिन में आप कितना यूज़ करना चाहते हैं या एक बार में कितना यूज़ करना चाहते हैं, वो लिमिट यहाँ पर सेट करने को बोला जाता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो है टैप एंड पे है, मतलब पीओएस मशीन में अगर आप पेमेंट करना चाहते हैं तो उसकी लिमिट भी सेट कर सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद एटीएम विड्रॉ को देखिए ऑफ रख दीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपके साथ फ्रॉड हो सकता है, इसलिए एटीएम विड्रॉ। और ऐसे भी एटीएम से आप अगर पैसे निकालेंगे तो बहुत हैवी चार्ज लगता है, ठीक है, creditcard से, तो एटीएम विड्रॉ को ऑफ ही रखिए। उसके बाद स्टोर में पेमेंट करने के लिए वो भी सही है। उसके बाद जो है यहाँ पे, अ, आप नेक्स्ट का नीचे ऑप्शन मिल जाता है, नेक्स्ट वाले पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट वाले पे क्लिक करने के बाद इंटरनेशनल यूजेज का ऑप्शन आ जाता है। अगर आप इंटरनेशनल यूज़ करते हैं अपने creditcard का तो आप ऑन करिए, अदरवाइज छोड़ दीजिए, क्योंकि देखिए इंटरनेशनल में जो है ना लोग यूज़ नहीं करते ज़्यादा, इसलिए इसको ऑफ ही रखने में भलाई है, ठीक है। तो इसको जो क्या करेंगे, इसको ऑफ ही रखेंगे, इसको ऑन नहीं करना है। उसके बाद नीचे चले जाना है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाता है, नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप ये है कि आपको पिन सेट करना है। देखिए यहाँ पर क्या होता था पहले कि activation code लगता था, मगर अभी क्या है पिन सेट करने के लिए बोला जा रहा है। तो पिन जो है आपको यहाँ पर सेट करना है। तो पिन सेट करने के लिए ना आपको यहाँ पर send OTP to set pin का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आपको करना होगा क्लिक। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके रजिस्टर नंबर पे एक ओटीपी रिसीव होगा Axis bank credit card की तरफ से।
उस ओटीपी को यहाँ पर आपको फिल करना है या ऑटो फिल हो जाएगा वो। उसके बाद जो है नेक्स्ट का नेक्स्ट करेंगे तो आपको फोर डिजिट का पिन डालने का ऑप्शन आएगा। देखिए जैसे यहाँ पर हमने वेरीफाई कर दिया, वेरीफाई जैसे करेंगे यहाँ पर दो कॉलम आएगा, इंटर न्यू पिन और कंफर्म पिन का। तो आप अपने creditcard का जो भी पिन बना के रखना चाहते हैं वो यहाँ पर फोर डिजिट का डालेंगे, वही पिन कंफर्म नीचे जो कंफर्म पिन का ऑप्शन है उसमें डाल देंगे। दोनों जगह डालने के बाद नीचे जो है यहाँ पर आपको सेट पिन का ऑप्शन मिल जाता है, सेट पिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद जो है यहाँ पर आपके एक्सिस मोबाइल एप्लीकेशन का एम पिन पूछा जाएगा। जैसे लॉगिन के लिए एम पिन जो डालते हैं वही एम पिन यहाँ पे आपको डालना होगा। जैसे ही एम पिन आप डालेंगे, एम पिन डालने के बाद आपका जो है creditcard यहाँ पर एक्टिवेट हो जाएगा। जैसा कि देख पा रहे हैं, congratulation your card is successfully activated setup. इस तरह का जो है यहाँ पर आप कार्ड जो है अभी नए सिरे से नए मेथड से इस तरह से एक्टिवेट कर सकते हैं। एक्सिस बैंक का कोई भी कार्ड आपके पास मौजूद हो, आप इस तरह से एक्टिवेट इसको कर सकते हैं।